हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी। चलिए इस वीडियो में हम समझेंगे कक्षा तीन की वर्कशीट नंबर है तिरासी ए, जो कि तीस सितंबर दो हज़ार इक्कीस की वर्कशीट है और आज का सब्जेक्ट है बच्चों हिंदी। और इस वर्कशीट में हम समझेंगे हमारी पाठ्य पुस्तक रिमझिम से पाठ टिपटिपवा। सबसे पहले आप यहाँ अपना नाम लिखेंगे और यहाँ आप अपनी टीचर का नाम लिखेंगे, ठीक है। तो चलिए इस वर्कशीट को शुरू करते हैं। नमस्ते प्यारे बच्चों, आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ और खुश होंगे। बच्चों, आपने अपनी पाठ्य पुस्तक का पाठ टिपटिपवा आनंद के साथ बोलकर पढ़ा और जाना कि कहानी का नाम टिपटिपवा क्यों रखा गया। अब आइए पाठ से ली गई निम्नलिखित पंक्तियों को फिर से पढ़ते हैं। तो आपको सबसे पहले ये पंक्तियाँ पढ़नी है, तो चलिए इसे पढ़ते हैं। सारा गांव बारिश से परेशान था। बुढ़िया की झोपड़ी में पानी जगह जगह से टपक रहा था। टिप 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 टिप। इस बात से बेखबर पोता दादी की गोद में लेटा कहानी सुनने के लिए मचल रहा था। बुढ़िया खींच कर बोली, अरे बचवा, का कहानी सुनाए, ई टिपटिपवा से जान बचे तब ना। अब देखिए इसके बाद यहाँ पे हमें पहला प्रश्न दे रखा है। चलिए पाठ अब पाठ से संबंधित कुछ प्रश्नों के उत्तर एक शब्द में लिखते हैं, यानी आपको सिर्फ एक शब्द में इसका उत्तर लिखना है। पहला प्रश्न है कि बुढ़िया किस चीज़ से परेशान थी। तो बुढ़िया किस चीज़ से परेशान थी, आप यहाँ पे उसका नाम लिखेंगे। वो परेशान थी टिपटिपवा से। किससे? टिप टिपवा। आप पहले प्रश्न का उत्तर लिख देंगे टिपटिपवा। दूसरा प्रश्न है कि बुढ़िया से कहानी कौन सुन रहा था? तो वो सुन रहा था पोता। कौन था ये? बुढ़िया का पोता। तो पहले का आ जाएगा टिपटिपवा और दूसरे प्रश्न का उत्तर आ जाएगा पोता। अब हम देखते हैं तीसरा प्रश्न। इसमें हमसे पूछा है कि बुढ़िया अपनी जान किससे बचाना चाहती थी। तो बुढ़िया अपनी जान किससे बचाना चाहती थी? तो वो अपनी जान बचाना चाहती थी, तो बुढ़िया अपनी जान टिपटिपवा से बचाना चाहती थी। अब यहाँ पे देखो टिपटिपवा क्या है, क्योंकि बारिश लगातार हो रही थी और बारिश की आवाज़ होती है टिप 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 टिप, और इसी का नाम इन्होंने रखा है टिपटिपवा, ठीक है। तो पहला प्रश्न तीनों हमने हल कर लिए उसके पार्ट्स। अब हम देखते हैं दूसरा प्रश्न। दूसरे प्रश्न में हमसे कहा है कि बच्चों, बारिश के मौसम में आप अधिकतर क्या खाते हैं? नीचे दिए गए चित्रों में से ढूंढकर उस पर सही का निशान लगाइए। तो बारिश के मौसम में हम जनरली पकोड़े और चाय खाते हैं, ठीक है। तो इस पे आप निशान लगा देंगे। अब तीसरा प्रश्न हमसे पूछा है कि बच्चों, क्या आपको भी किसी चीज़ से डर लगता है? अगर हाँ तो उस चीज़ का नाम लिखिए। तो यहाँ पे आप उस चीज़ का नाम लिखेंगे जिससे आपको डर लगता है। देखो जैसे मुझे डर लगता है छिपकली से, तो मैं यहाँ पे लिख दूँगी छिपकली। मैं ऐसे लिखूँगी, मुझे छिपकली, मुझे छिपकली से डर लगता है। ठीक है, अगर आपको मान लो किसी और चीज़ से डर लगता है तो इस छिपकली की जगह आप उसका नाम लिख दोगे। ठीक है बच्चों, अब इसके बाद हमें कह रखा है अगला प्रश्न जिसमें है आओ बातचीत करें। प्यारे बच्चों, साथ दिए गए चित्र को ध्यान से देखिए। आपको क्या लगता है कि चित्र में दिख रही लड़की और आदमी क्या बातें कर रहे होंगे? अनुमान लगाकर उनके संवाद यानी बातचीत को ज़ोर ज़ोर से बोलिए और अपनी कॉपी में लिखिए। तो आपको ये सोचना है कि आपस में क्या बातें कर रहे हैं, उसको ज़ोर ज़ोर से बोलना है और फिर अपनी कॉपी में लिख के अपने टीचर को सेंड कर देना है। ठीक है, तो चलिए मैं लिख कर दिखाती हूँ इसे। तो यहाँ पे देखिए, इस चित्र में आदमी कहता है क्या तुम कहानी सुनना चाहोगी? तो लड़की बोलती है हाँ पापा, बंदर की कहानी सुनाइए। ठीक है, आगे देखते हैं। अब देखो बच्चों, आपके पेरेंट्स के लिए यहाँ पे सुझाव है कि बच्चों को बातचीत के माध्यम से बारिश के मौसम में होने वाली भिन्न भिन्न प्रकार की बीमारियों व उनसे बचने के उपायों के बारे में बताया जा सकता है। तो आप अपने पेरेंट्स से इस टॉपिक पर डिस्कस ज़रूर करें कि बारिश में कौन कौन सी बीमारियां हो सकती हैं और उनसे हम किस तरीके से बच सकते हैं। ठीक है, तो बच्चों आपको कार्यपत्रिका मज़ेदार लगी ना? अब बताइए कि आज आपने क्या नया सीखा। तो I hope आपको ये वर्कशीट बहुत अच्छे से समझ में आ चुकी होगी और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो उसको लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.